हाई फ्रेंड्स में किरन और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूट्व चैनल पर जो है स्वराज गाइस केंटमेंट बोर्ड डाल हाउजी रिक्मूटमेंट हो रही है गाइस बहुत बड़ी संग्या में यहाँ पे पोस्ट के बात करते हैं तो मजदूर सफाई वा आपने डिप्लोमा भी किया है तो भी आप इस पोस्ट के लिए जरूर आवेदन कर सकते हो अंतिम डेट की यहाँ पे बात करते हैं तो 11 में 2019 इसकी अंतिम डेट है तो आपको 11 में के पहले यहाँ पे आवेदन करना है कम से कम लगभगा इस आपको यहाँ पे देड़ महीनो का समय मिल रहा है तो जितना जल्दी हो सके तो आप इस पोस्ट के लिए जरूर आवेदन कर देना वीडियो शुरू करने से पहले हम आप से रिक्वेस करते हैं अगर आप हमारे यूटूब चैनल पे नए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया त आप बने रहे हमारे साथ तो गाइच जैसे आप हमारे होम स्क्रीन पर देख पा रहे हो यह जो रिक्विटमेंट हो रही है गाईज यह कैनल में बोर्ट डालहाउजी दिस्ट्रिक्ट चंबा में है गाइज यह हिमाचल प्रदेश में आता है और यह जो नोटिफिकेशन है यह पांच मार्च को छपवा गया था इसके जो आविदन प्रोसेस है वो 18 मार्च से चालू हो चुके है और अंतिम डेट की यहाँ पर बात करते हैं तो 11 में 2019 इसकी अंतिम डेट है आपको ऑनलाइन माध्यम से आविदन करना है जो बलकि www.cantementboardrecourt.org आपको यहाँ पर जाना ह है और सबसे पहले आपको आविदन करना है ऑनलाइन माध्यम से पोस्ट की यहाँ पर बात करते हैं तो सबसे पहला जो पोस्ट है जूनियर क्लर के लिए आपकी जो पेस्किल होगी 5910 रुपए से लेकि 20,200 आपकी तंका होगी उसके साथ आपको 19 रुपए का ग्रेट पी द पोस्ट तक जिसमें आपको ग्रेट पे मिलेगा 2,000 रुपए का और यहाँ पे OBC कैटिगरी को एक पोस्ट मिल रही है आया किले गाईस यहाँ पे आपकी जो तंका होगी 4900 से लेके 10,680 रुपए जिसमें आपको ग्रेट पे मिलेगा 1300 रुपए का जिसमें जंडर कैटिग के लिए पाले ही apply कर सकते हैं यहां पे नंबर आप पोस्ट के बात करते हैं तो एक है सफाई कर्मचारी के लिए गाइस आपकी जो तंका होगी 4900 से लेके 10680 रुपए उसके साथ आपको ग्रेट पे मिलेगा 1300 रुपए का जनरे कैटिकरिय को गाइस यहां पे चार पोस्ट मिल रहा है स्ट को यहां पे एक पोस्ट मिल रहा है ओबी से को यहां पे दो पोस्ट मिल रहे है यहां पे एक पोस्ट मिल रहे है यहां पे एक पोस्ट मिल रहे है तो आपको यहां पे आठ पोस्ट मिल रहे है ज इसके साथ आपको ग्रेट पर मिलेगा तेरा सुरुपय का नंबरा पोस्ट की हावे बात करते हैं खाली जंडर कैटीगिरी की ही लोग यहां पर अपलाएं कर सकते हैं उसी प्रकारे टीचर की जो पोस्ट है इसमें पांच आज नौसो दस रुपय आपकी तंका होगी ठीक है और 20,200 तक मतलब जा सकती है ठीक है और जिसमें आपको ग्रेट पे सबसे ज़्यादे मिल रहा है वो है 3,000 रुपय का जिसमें जंडर कैटीगिरी को दो पोस्ट मिल रहे है और SC को यहां पर एक पोस्ट मिल रहे है तोड़ा नंबर पोस्ट के आपको यहां पर तीन पोस्ट मिल रहे है अभी यहां पर आगे चलते हैं और बात करते हैं इसका कौलिफिकेशन अगर आप पहले जो पोस्ट है अगर आप केवल और केवल 12 पास हो और उसके साथ आपने MSCIT किया है थोड़ा बहुत आपको नॉलेश है कंप्यूटर का यह आपको टाइपिंग आता है बह जो बलकि आपकी अगर आप में हो ठीक है तो आपकी जो हाइट 165 cm होनी चाहिए और जो चैस्ट है गाइस वो 79 cm होनी चाहिए जो बलकि आपको 5 cm फुल वाना है और आया के लिए यहां पर बात करते हैं अगर आप केवल और केवल आठवी पास हो तो आप इस पोस्ट के लि या आप ग्रेजुएट हो तो भी आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो यहां पर आगे चलते हैं बात करते हैं एज लिमिट की तो जन्डर केटिकित से अगर आप बिलॉंग करते हैं आपकी जो उम्र है 18 से लेके 25 यहस तक होने चाहिए जिसमें सीस्ट को पांस साल का रिजुएशन शूट मिल रहा है और यहां पर सेलेक्शन मोड की बात करते हैं तो आपको यहां पर 90 मिनिट मिलेगे जिसमें आपको स्वामा का कोशन का पेपर होगा वह आपको चुडाना है ठीक है फिर उसके बाद आपका स्कील टेस होगा स्कील टेस में हम आ पतलब सफाई करमचारी आया के लिए अपलाय करना चाहते है ठीक है तो वहां पर आपको दिखाना है आपको किस प्रकारे वहां पर काम करना है ठीक है वह आपको उसी में स्कील टेस्स लिया जाएगा उसी दिन लिया जाएगा यह आपको बाद में ही बुला सकते है और जो जो हाइट वग्रा है उन्होंने जो मांगी है वो न हम पी जाएगी यही प्रोसेस होने में जोघल्ट करोट है उसमें कि zijn आपकी स्केल्ट है उसमें आपकी स्पेड़ड लेखे आपको कितना स्पीड है यहां पे आजन जो सबसे ज़्यादा आसान है वह सफ़ाई करवाचारी मजदूर हो गया ठीक तो यह बहुत आसान काम है और इसमें पासिंग के लिए भी बहुत मतलब कम मंदब चाहिए आपको और स्केल टेस्ट आपको तो पता है जो काम हम घर में करते हैं वही काम आपको वहाँ पर करके दिखाना पड़ता है आगे चलते हैं बात करते हैं इसका सिलाबस की बारे में सबसे पहला जो पेपर होगा गाईस वह है जन्रल इंट्रिजन रीजनिंग के लिए उसके उपर बाइट करके रखें तो सबसे आपको पहले देखना है कि अभी देखो यह 01 से लेके 03,04,05 जो है तो उनके लिए यही सेडूल होगा ठीक है अभी यह जो आग देख रहे थे मैंने यह बता था आपको ठीक है तो यह पोस्टल कोड है तो यह आपको ध्यान में रखना है और आपको जो सिलाबस है गाईस वह आपको यहाँ पर नीचे देखना है ठीक अच्छे से आप कौन से पोस्ट के लिए अपले करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर देखना है आगे चलते हैं बात करते हैं आपको यहाँ पर देखना है और आवेधन करना है अगर आपको पता नहीं है आपको किस प्रकार या आवेधन करना है इस तो मैंने पिछले बार एक वीडियो बनाया था ठीक है तो उसमें हमने बता है कि आपको किस प्रकार या आवेधन करना है तो वो जो वीडियो है गाईस वो आप देख लेना अच्छे से फिर आवेधन कर लेना ठीक है वीडियो अच्छे लगे तो इससे दोर लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों लोग के साथ मिलते हैं अगले वीडियों तब तो ख्या रखेगा जैहिन जै भारत वंदे मातरम